देश में जारी लोकसभा चुनाव के बीच दिल्ली से लेकर मुंबई तक सिलेंडर की कीमतों में 19 से 20 रुपए की कमी आई है। आईओसीएल की वेबसाइट पर सिलेंडर की नई कीमतों को अपडेट कर दिया गया है, जो 1 मई 2024 से यानी कि आज से लागू हो गई हैं। Oil marketing company Indian Oil की वेबसाइट के मुताबिक 1 मई से राजधानी दिल्ली में 19 किलोग्राम वाले कमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमत में 19 रुपए की कटौती की गई है और इसका दाम सत्रह रुपए से कम होकर अब सत्रह रुपए कर दिया गया है। इसी तरह मुंबई में कमर्शियल गैस सिलेंडर का दाम सत्रह सौ सत्रह रुपए के से कम होकर अब सोलह सौ अट्ठानबे रुपए कर दिया गया है। चेन्नई में भी ये सिलेंडर उन्नीस रुपए सस्ता हुआ है और इसकी कीमत उन्नीस सौ तीस रुपए से कम होकर उन्नीस सौ ग्यारह रुपए हो गई है। हालांकि कोलकाता में कॉमर्शियल सिलेंडर की कीमत में एक रुपए ज्यादा यानी कि बीस रुपए की कटौती की गई है और अब तक अठारह सौ उन्नासी रुपए में बिक रहा ये सिलेंडर यहां पर अठारह सौ उनसठ रुपए का हो गया है। इससे पहले नए वित्त वर्ष के पहले दिन यानी कि एक अप्रैल 2024 को कमर्शियल गैस सिलेंडर में कटौती कर ऑयल मार्केटिंग कंपनियों ने उपभोक्ताओं को बड़ी राहत दी थी। कटौती के बाद राजधानी दिल्ली में 19 किलोग्राम वाले LPG Cylinder का दाम तीस रुपए पचास पैसे कम करके सत्रह सौ चौंसठ रुपए पचास पैसे कर दिया गया था, जबकि कोलकाता में कॉमर्शियल सिलेंडर के दाम बत्तीस रुपए कम हुए थे और यहाँ पे अठारह सौ उन्नासी रुपए का ये सिलेंडर हो गया था। मुंबई में एक सिलेंडर की कीमत में साढ़े इकतीस रुपए की कटौती के साथ सत्रह सौ सत्रह रुपए और चेन्नई में साढ़े तीस रुपए की कटौती के साथ उन्नीस सौ तीस रुपए कर दी गई थी। गौरतलब है कि कॉमर्शियल गैस सिलेंडर का उपयोग होटल या रेस्तरां पर व्यवसायिक इस्तेमाल में होता है। ऐसे में इसकी कीमत घटने से बाहर खाना पीना सस्ता हो सकता है। वहीं दूसरी ओर घरों में रसोई में यूज होने वाले चौदह दशमलव दो किलोग्राम वाले LPG Cylinder की कीमतों में इस बार भी कोई बदलाव देखने को नहीं मिला है। आईओसीएल की वेबसाइट के मुताबिक इनकी कीमत यथावत है। राजधानी दिल्ली में इसकी कीमत आठ सौ तीन रुपये और उज्ज्वला लाभार्थियों के लिए छह सौ तीन रुपये बनी हुई है। कोलकाता में घरेलू सिलेंडर पहले की तरह ही आठ सौ उनतीस रुपये, मुंबई में आठ सौ दो रुपये पचास पैसे और चेन्नई में आठ सौ अट्ठारह रुपये पचास पैसे में मिल रहा है। बता दें कि केंद्र सरकार ने महिला दिवस पर बड़ी राहत देते हुए चौदह किलो वाले घरेलू गैस सिलेंडर के दाम में सौ रुपए तक की कटौती कर तोहफा दिया था।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।